हेलो स्टूदेंट्स वेल्कम टो मैं यूट्यूब चैनल मैं धेट रहे हैं तो गईज हम क्लास 10 का मैध कर रहे हैं आज हम इसकी एक्सराइज 8.4 के एक जाम पल्स करेंगे तो इसका जो इंट्रोडक्शन पार्ट था उसमें क्या ही तीन आइडेंटिटे पड़ी थी हैं हमन इनको याद रख सकते हैं और इसमें हमें यह तीन आइडेंटिटे अपलाई करनी है और इनको अपलाई करके हम इसकी जो एक्जाम्पल्स है वो और एक्सराइज निकालेंगे ठीक है तो अभी इसका एक्जाम्पल नम्बर 12 करते हैं तो इसमें क्या गिवल है एक्स्प्रे 10A से 10A, वो हमें express करना है, किस की form में express करना है, sign A की form में, मतलब इन तीनों का यूज़ करके हमें sign A निकालना है, लाश्ट में जो हमारा result आएगा, वो sign में आना चाहिए, तो सबसे पहले देखो, पहले वाले identity यूज़ करते हैं, देखो, कोस चाहिए नामें, तो कोस किसमें है, इसमें है, तो हम यही लेके चलते हैं, तो sin square A plus cos square A is equals to 1, ठीक है, तो यहां से क्या करेंगे, इसको cos square A को तो यहीं रख लेंगे, और यह क्या जाएगा, 1 minus sin square A, तो यहां से इसका square हटाएंगे, तो हमें पता है, कि जब हम square हटाते हैं, तो इस side root लग जाता है, या फिर ऐसे करेंगे, कि दोलो side root लगा लेंगे, इसे इस square हट जाएगा, तो यह चीज़ हमें basic सी है, पिछे भी पढ़िया है, हम पढ़ते आएंगे, इसको कि square हटाएंगे, तो cos A, तो square हटते ही, इस side इसका root लग जाएगा, 1 minus sin square A, तो cos A को हमने sin की term में बना दिया, 1 minus sin square A, यह root में है, गया आगया cos A का, अभी हमें किसका निकालना है, 10 A का निकालना है, ठीज़ें, तो 10 A, 10 A क्या होता है, 10 A होता है, sin A upon cos A, यह होता है, यहां से cos A की value हमने निकाल ली थी, तो हम यही पूट कर देंगे, sin A upon 1 minus sin square A, तो आगया, 10 A भी sin की term में, यह भी sin में है, बस हमें sin की term में निकाला है, यहां पर कुछ और निकाल निकाल देंगे, सिकेंट A क्या होता है, सिकेंट यह होता है, 1 upon cos A, ठीक है, यह भी हमने starting में trigonometric की starting इने से होती है, यह हमने पड़ी हुई है, सिकेंट, 10, quote, sin, cosecant, सारी पड़ी हुई है, तो सिकेंट A is equal to होता है, 1 by cosecant A, cos A की value क्या निकली हुई है, 1 minus sin square, तो यह भी निकल गई sin की term में, तो देखो, इस में न, कुछ नहीं था, हमें in identity का use करके, यह निकाल रखा है, तो यह पहले वाली identity यूज करी है, हमने बस उस से हमने यह सारा stroke करके दिखा दिया, ओके, तो यह था, example number 12, यह कर लेना, कुछ भी नहीं है इससे, अभी हम करते हैं इसका, क्या, example number 13, 13, तो 13 में क्या है, prove that, prove करना है, secant 1 minus sin a, into secant a plus tan a, it equals to 1 k, तो देखो, अगर है न, इस टाइब के question आ जाए न, तो उन्हें क्या करना है, जैसे, यहाँ पर यह साइन में है, यह secant, secant 10, तो हमें उसको साइन और कोस में convert कर लेंगे, तो वो कैसे करेंगे, देखो, secant, यह secant a है, यह secant a है, तो secant a, secant theta क्या होता है, 1 by cos a, ठीक है, यह 1 minus, साइन a, साइन a, एज़ दीज रखेंगे, हमें सिरफ साइन और कोस की टर्म में लेक्या ना है, इसको, और यह क्या हो जाएगा, 1 upon कोस से, पलस, टैने क्या हो जाएगा, साइन a upon कोस से, ठीक है, मैं लेफ्ट हैंड साइड लेके चल रहे हूँ, लेफ्ट हैड साइड लेके हम 1 निकाल देंगे, फिर दोनों इकवल आ जाएगे, यह हमें प्रूव करना है, तो यहां से आगे क्या हो जाएगा, हम यहां से इसको 1 minus साइन a upon कोस से, यह हो गया, अभी इसमें क्या करेंगे, हम LCM ले लेंगे, तो इसके निचे भी कोस है, इसके निचे भी कोस है, तो देखो कोस को कोस से डिवाइड करेंगे, तो वन ही आएगा, पहले हम ऐसे ही करते हैं, वाली चीज़ को पहले इससे डिवाइड करते हैं, फिर जो आता है ना, उसके इससे multiply करते हैं, तो कोस को कोस से डिवाइड करे तो यहां से आपको क्या लग रहा है पहले नीचे नीचे वालों की multiply कर देते हैं 1 minus sine 1 plus sine upon cos A cos A की multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा cos square A हो जाएगा अभी यहां से A minus B A plus B किसके equal होता है A square minus B square के ठीक है तो यह A 1 है और B क्या है sine A है A 1 है B sine A है तो A minus B A plus B बन रही है नईचे वाली identity तो यहां से क्या बन जाएगा A square minus B square तो A क्या है 1 का square minus B क्या है sine A तो sine A का square क्या हो जाएगा sine square तो यहां पर यह चीज़ जरूर याद ध्यान में रखना sine A का square करेंगे न तो sine square A होगा वो sine A square मतलब यह अगर हम sine A का square कर रहे हैं न तो वो sine square A होएगा इसको हम ऐसे नहीं लिखेंगे sine A square न यह भी गलत है और ऐसे सुचे कि इन दुनों का अलग-अलग square कर दे तो sine square A square यह भी गलत है तो यह गलत है और यह sine square A होएगा तो अभी यहाँ पर नीचे क्या आ जाएगा cos square A आ जाएगा अभी यहाँ से क्या कौनसी वाले identity यूज होगी sine square A plus cos square A is equal to होता है 1 तो हमें चाहिए क्या 1 minus sine square A चाहिए तो sine square A को इस साइड ले जाएगे तो 1 minus sine square A is equal to क्या हो जाएगी cos square A हो जाएगी तो अभी देखो 1 minus sine square A 1 का square करेंगे तो 1 ही रहेगा उसको कितनी बार भी कर लो 1 ही रहता तो 1 minus sine square A कितना जाएगा cos square आ जाएगा तो यह हो गया cos square A upon cos square A तो इसकी value कितनी आ गई 1 तो हमें यह left hand side लेके जरे और 1 के equal हमने प्रूव कर दिया ठीक है तो देखो इस वाले टाहिप वाले question में confusion होने की कहीं पे भी कुछ भी ज़ुरत नहीं बस हमें उनको sign और coast के दम में change कर लेंगे ठीक है अभी हम करती है इसका next example example number 14 example number 14 में क्या है prove that left hand side लेके चलेंगे इसमें भी same और हम right hand side लेके एक उल प्रूव कर देंगे इसको तो क्या है quote A minus cos A upon quote A plus cos A पहला step लेके चलेंगे हम यह हमें किसके equal prove करना है यह equal prove करना है किसके consistent A quote A minus 1 upon quote A plus 1 के equal prove करना है तो सबसे पहले वही मैंने आपको बताए था sign और coast के दम में change करेंगे तो यह coast में है तो quote A को change करेंगे तो quote A क्या होता है cos A upon left hand side लेके चल रही हूँ मैं cos A होता है cos A upon sin A minus cos A यह क्या हो जाएगा cos A upon sin A plus cos A हो जाएगा अब भी यहां से हम क्या करेंगे देखो यह तो इसका LCM लेंगे LCM लेके हमारे कोई identity नहीं बन रही है हमें चाहिए cosecant A minus 1 तो इसमें क्या करेंगे cos A, cos A, cos A, cos A, cos A, cos A cos A को common निकाल लेंगे तो देखो cos A इसमें भी है और इसमें भी है तो इसमें से common निकाला हमने तो यहां पे 1 upon sign A बच गया और इसमें से निकाला तो 1 बच गया same इसमें भी निकाल लेंगे cos A को निकाला तो यह कितना बच गया 1 upon देखो cos A यहां से निकाल लिया तो यहां पे 1 ही बचा ना 1 upon sign A और plus 1 हो गया cos A से cos A cancel हो गया अभी क्या हो गया 1 upon sign A minus 1 upon 1 upon sign A plus 1 तो यतना आने के बाद हमें पता है हमने एक पीछे यह identity पड़ी है तो 1 upon sign A क्या होता है cosecant A होता है ठीक है तो अभी 1 upon sign A की जगह क्या आ जाएगा cosecant A minus 1 upon cosecant A plus 1 तो हमें क्या पूरू करना था यही पूरू करना था तो कुछ भी नहीं है इसमें बस हमें sign और cosecant के टेम में चेंज किया cosecant को मन निकाला cosecant से cosecant सिल हो आवा 1 upon sign A cosecant A होता है cosecant A minus 1 upon cosecant A plus 1 यह हो जाएगा अगर आप लोगों को कहीं पर भी कुछ भी समझ में नहीं आ रहा हूँ न तो कुछ भी तो please comment section में जाके जरूर पोछना मैं वो आपको फिर से समझाऊंगी अच्छे से और अलग तरीके से समझाने का try करूँगी लेकिन अगर आपको समझ में आ रहा है मेरी वीडियोज अच्छी लग रही है तो please please मुझे उस चीज का response जरूर करना मेरे चैनल को like, share and subscribe जरूर करना तो अभी हम इसका next example करते हैं example number 15 तो देखो 15 example में क्या है उसमें भी हमें प्रूव करना है क्या sin theta minus cos theta plus 1 sin theta minus cos theta plus 1 upon sin theta plus cos theta minus 1 is equals to किसके 1 upon sin theta minus 10 theta के ये प्रूव करना है हमें तो इसमें क्या बता रखा है कि हमें कोई से identity यूज करने है इसमें sin theta is equals to इसमें ये चीज हमें बता रखी है कि हम ये वाली identity यूज करें sin theta plus 1 is equals to is equals to 1 plus 10 square theta ये वाली identity यूज करनी है हमें second square theta is equals to 1 plus 10 square theta तो देखो क्या करेंगे हम सिबसे पहले यहाँ पे तो sin cos की term में already है लेकिन हमें चाहिए क्या second और 10 में चाहिए तो उसके लिए हम क्या करेंगे ये कैसे बन सकता है sin upon cos होता है तो मतलब cos पी चाहिएगा इसके लिए हम क्या करेंगे इसमें जो पूरी है ना इसको इसके numerator और denominator को किसे डिवाइड कर देंगे cos theta से डिवाइड कर देंगे तो dividing numerator and denominator by cos theta तो क्या हो जाएगा sin theta upon cos theta minus cos theta upon cos theta plus 1 upon cos theta upon sin theta upon cos theta plus cos theta upon cos theta minus 1 upon cos theta cos theta से cos theta cancel इससे ये cancel अभी यहाँ sin theta upon cos theta ये क्या होता है 10 theta ये minus 1 1 upon cos theta क्या होता है second theta upon sin theta upon cos theta क्या होता है 10 theta plus 1 minus 1 upon cos theta क्या होता है second theta ठीक है इतना आगे-आगे अभी हम इसके आगे क्या करेंगे ये 10 थिटा और सिकेंड थिटा को एक चगल ले आएंगे और इसको माइनस वन और पलस वन को एक बार बात इनको एक अठा लिख लेते हैं 10 थिटा पलस सिकेंड थिटा माइनस वन अपून 10 थिटा माइनस सिकेंड थिटा पलस वन ये हो गया अब इसके आगे हम इसको square बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें एक 10 theta और second theta और चाहिएगा तब हमारे इस identity में आ सकते हैं यह तो यहाँ पर क्या करेंगे हम इसको 10 theta minus second theta से multiply करेंगे और divide करेंगे अगर इसको multiply और divide करेंगे तो कोई फरक नहीं पड़ता तो यह क्या हो जाएगा 10 theta plus second theta minus 1 upon 10 theta minus second theta plus 1 क्या क्या मैंने 10 theta minus second theta से multiply कर दिया और divide कर दिया ठीक है मतलब इससे यह cancel हो जाएगा तो यहीं बचेगा क्या कि हमेंने बस इन दोनों को divide कर दिया अभी देखो यहाँ से यह वाली जो चीज है इसको bracket में लिख लेते ताकि यहाँ पर हम confuse ना हो 10 theta plus second theta minus 1 10 theta minus second theta plus 1 ठीक है तो अभी देखो यह क्या हो जाएगा हम करते हैं इसकी इसके साथ multiply अभी कुछ नहीं है बस हमें इसको solve करना है इसकी इसके साथ multiply करते हैं तो देखो 10 theta minus second theta सबसे पहले करेंगे पहले वाले की इसके साथ तो यह क्या हो जाएगी 10 theta plus second theta किसके साथ करनी है 10 theta minus second theta के साथ अभी minus 1 की इसके साथ करेंगे तो यह यही रहेगा 10 theta minus second theta upon इसको adjectives रखते हैं तो यह क्या हो जाएगा 10 theta minus second theta plus 1 और यह 10 theta minus second theta ठीक है तो अभी यहां से देखो 10 theta, 10 theta, second theta, second theta, a plus b, a minus b वाले identity बन रही है तो यह क्या हो जाएगा 10 square theta minus second square theta हो जाएगा और यह आगे क्या हो जाएगा 10 theta minus second theta plus 1 और यह 10 theta minus second theta ठीक है अभी इसने जो हमें यहां पर पताया था कौन से वाली identity यूज़ करनी है हमें 10 square theta is equals to 1 plus 10 square theta यह वाली identity यूज़ करनी है तो यहां से देखो यह 10 square theta minus second square theta आया है तो अभी 10 square theta को हम इस साइड ले आए तो यह क्या हो जाएगा 10 square theta minus 10 square theta is equals to 1 हो जाएगा बस मैं 10 square theta को इस साइड उठा के लाए हूँ तो यह second square theta यहां पे पलस में था तो यहां पे आके क्या हो जाएगा माइनस 10 स्केर थिटा लेकिन हमें चाहिए क्या 10 स्केर थिटा माइनस स्केर थिटा चाहिए तो हम यहां से क्या ले लेंगे माइनस कोमन लेंगे माइनस कोमन लेंगे तो जो माइनस वाला है वो हो जाएगा पलस और जो पलस वाला है वो क्या हो जाएगा minus और it equals to 1 ठीक है तो यहां से 10 square theta minus second square theta is equals to क्या जाएगा minus 1 यह minus इस side चला जाएगा यह हैसे चला जाता है कोई दिक्कत नहीं है यह minus को उस side हो गया 10 square theta minus second square theta की value क्या आ गई minus 1 आ गई तो यहां से मैंने इसको put कर दिया और यह क्या हो गया 10 theta minus second theta अब उन क्या हो जाएगा निच्छे हम इसको ऐसे गा ऐसे लिख देंगे second theta plus 1 और यह 10 theta minus second theta अभी देखो यह minus 1 अभी minus अंदर वाले sign को change कर देता है तो यह minus 10 theta plus second theta यह क्या जाएगा 10 theta minus second theta plus 1 10 theta minus second theta ठीक है यहां तक हो गया अभी देखो यहां पर यह क्या है minus 1 minus 10 theta plus second theta निच्चे क्या है 10 theta plus 1 और यह minus second theta है तो अभी इसमें अगर हम minus को comment निकाल लें उपर वाले में minus को comment निकाल लिया तो यह क्या हो जाएगा 1 plus 10 theta minus second theta ठीक है कुछ नहीं मैंने minus को comment निकाला है वस तो यह नीचे क्या बच गया 10 theta minus second theta plus 1 plus 10 theta minus second theta तो अभी यह देखो यह और यह सेमनी लग रहा आपको 1 plus 10 theta plus second theta minus वो कोई फरक नहीं पढ़ता आगे पिछे लिख सकते हैं तो 1 plus 10 theta minus second theta यह भी क्या हो जाएगा 1 plus 10 theta minus second theta तो यह cancel हो जाएगा क्या बच गया minus 1 upon 10 theta minus second theta बच गया ठीक है तो अभी इस minus को भी हमें cancel करना है तो यहां से minus 1 निक्चे वाले में भी minus को मले लेंगे तो यह क्या हो जाएगा second theta minus 10 theta हो जाएगा ठीक है तो यह आ गया 1 by second theta minus 10 theta 1 by second theta minus 10 theta जो है इसकी right hand side तो hands left hand side is equals to right hand side क्योंकि यह यहाँ पर given है हमें प्रूव करके दिखाना था तो देखो अगर इस type के question आ जाई थोड़ा lengthy जरूर होता है बस हमें हमारे step को छोड़ना नहीं चाहिए देखना चाहिए कि हम कहां से क्या cancel कर सकते हैं कैसे निकाल सकते हैं तो अगर हम उसको step by step अच्छे से करते हुए चलेंगे तो यह easily निकल जाएंगे अगर कहीं पर भी हम थोड़ा सभी confused हो गए कहीं पर कुछ identity है यह हमें याद रखनी पड़ेंगी जैसे sign ठीक्ता इस उकल्स टुवन बाई को सिकेंट ठीक्ता होता है ऐसे ही court is equals to one by ten होता है 10 is equals to one by court होता है cost is equals to one by second होता है second is equals to one by cost होता है ठीक है तो यह और कुछ यह जो तीन identity है जो हमने अभी इसकी जो पिछे वाले जो basic क्या था हमने इसका introduction part क्या था 8.4 का वहां पे करी थी कि sin square theta is equals to one बतलब जो यहां पर भी मैंने रुख रखी है यह जो तीन identity है जो starting में बता रखी है इन तीनों को भी learn करेंगे तो बस इनको कैसे जैसे इनको जोड़के तोड़के कहीं से कुछ आगे पिछे करके सिर्फ इनको गुमाफिरां के यूज करेगा ठीक है तो इनका करके हम एजली इनको निकाल लेंगे तो यहां पर होते हैं इसके एक्जाम पर खतर अभी इसकी जो एक्सराइज है लेक्स वीडियो में स्टार्ट करेंगे अगर यहां तक आप लोगों को समझ में आया तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक जरूर करना ओके थेंक्यू